जनता की सुरक्षा में तैनात Police ही कई बार आम नागरिकों में खौफ की वजह बन जाती है। ऐसे कई मामले सामने आए हैं जब पुलिस ने कोई ठोस Reason न होने पर भी अपने अधिकारों का गलत इस्तेमाल कर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया हो। अगर आपका सामना भी पुलिस के इस रवैये से हुआ है तो घबराएं नहीं, क्योंकि कानून में आपको ऐसे कई अधिकार मिले हैं जिनको जानने के बाद आपको पुलिस गैरकानूनी ढंग से गिरफ्तार तो क्या हिरासत में भी नहीं ले सकेगी। अगर पुलिस आपको किसी गैरकानूनी तरीके से गिरफ्तार करती है तो ये भारतीय दंड प्रक्रिया का उल्लंघन है। इतना ही नहीं, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 20, 21 और 22 में दिए गए फंडामेंटल rights के भी खिलाफ है। अगर आपको पुलिस गिरफ्तार करती है तो ऐसे में आपके पास वो कौन कौन से कानूनी अधिकार हैं जिनका इस्तेमाल आप पुलिस की मौजूदगी में भी कर सकते हैं। ये अधिकार हर किसी नागरिक को जानना चाहिए। पहला अधिकार, मान लीजिए किसी मामले में पुलिस आपको गिरफ्तार करने आती है तो आपका ये पहला अधिकार है कि आप उससे आईडी या पहचान पत्र मांगें। गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति को ये rights है कि वो पुलिस के अधिकारी से पूछें कि उसे किस मामले में गिरफ्तार किया जा रहा है। आप पर लगाई गई धाराओं के बारे में भी जानकारी हासिल कर सकते हैं। इसके साथ ही ये भी जरूरी है कि गिरफ्तार करने वाला पुलिस अधिकारी वर्दी में हो और उसके नेम प्लेट पर उसका नाम साफ साफ लिखा होना चाहिए। दूसरा अधिकार, गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति को यह अधिकार है कि वो अपने कानूनी अधिकार की जानकारी लें। पुलिस से अपने कानूनी अधिकार की जानकारी मांग सकते हैं। यही नहीं, आप अपने रिश्तेदार, फैमिली मेंबर्स या किसी परिचित को कॉल करके मदद के लिए बुला सकते हैं। तीसरा अधिकार, गिरफ्तार होने की स्थिति में पुलिस आपको केवल 24 घंटे तक ही हिरासत में रख सकती है, जबकि उसके बाद उसे मजिस्ट्रेट से परमिशन लेनी होगी। इसके साथ ही जिन पुलिस अधिकारियों ने आरोपी व्यक्ति से पूछताछ की हो उसका नाम जानने का भी अधिकार है। जब तक कोई व्यक्ति police custody में है तब तक हर 48 घंटे में अपनी मेडिकल जांच करवाने का अधिकार भी रखता है। चौथा अधिकार, जहां तक महिलाओं की गिरफ्तारी का सवाल है तो CRPC की धारा 46(4) कहती है किसी भी महिला को सूरज डूबने के बाद और सूरज निकलने से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। हालांकि अगर किसी परिस्थिति में महिला को मजबूरन गिरफ्तार करना पड़ता है तो इसके लिए पहले एरिया मजिस्ट्रेट से परमिशन लेनी होगी। CRPC की धारा 46 के मुताबिक महिला को सिर्फ महिला पुलिसकर्मी ही गिरफ्तार कर सकती है। किसी भी महिला को पुरुष पुलिसकर्मी गिरफ्तार नहीं करेगा। पांचवा अधिकार, अगर गिरफ्तार किया गया व्यक्ति गरीब है और उसके पास पैसे नहीं है तो उसको मुफ्त में कानूनी मदद दी जाएगी, यानी उसको फ्री में वकील मुहैया कराया जाएगा। साथ ही गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के पास ये अधिकार है कि वो किसी भी जांच के दौरान कभी भी अपने वकील से मिल सकता है। तो ये वो कानूनी अधिकार हैं जिनको हर नागरिक को जानना जरूरी है।